ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मेरे चैनल पर आप सभी का पुनः स्वागत है। कोरोना की स्थिति एक भयानक रूप ले चुकी है हमारे देश में। एक महादानव का अवतार ले लिया है कोरोना ने हमारे देश में। मेरा मकसद यह वीडियो बनाकर आपको डराने का नहीं है, बल्कि आपको सचेत करने का है, आपको सावधान करने का है। मैंने 6 अप्रैल 2021 को अपने चैनल पर एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि बृहस्पति के गोचर से, राशि परिवर्तन से हमारे देश में एक कोरोना का एक्सप्लोजन हो सकता है और वैसा ही हुआ। आप वह वीडियो अवश्य देखिएगा, उससे आपको पता चलेगा कि क्या ज्योतिषीय कारण रहे जिसके कारण हमारे देश को यह कोरोना का एक्सप्लोजन देखना पड़ा, एक्सप्लोजन इन केसेस। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पे भी मैं डाल दूंगा, वीडियो ज़रूर देखिएगा। 15 अप्रैल 2021 को भी दो ग्रहों ने राशि परिवर्तन किए जिसने कंडीशंस को और थोड़ा बिगाड़ा। मैंने उसमें भी बताया था कि हॉस्पिटल्स पर दबाव आएगा, केसेस बढ़ेंगे, कंट्री की वेल्थ कोरोना पे बहुत खर्च होगी, गवर्नमेंट को बहुत पैसा कोरोना पे खर्च करना पड़ेगा। एक ऐसी ही स्थिति 1 मई 2021 को भी उत्पन्न होने वाली है और थोड़ी भयानक है, थोड़ी डरावनी है। 1 मई 2021 को बुध यानी कि मरकरी अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं। यह राशि परिवर्तन नॉर्मल नहीं है क्योंकि इस समय बुध बहुत ही तेज स्पीड से, उनकी जो गति है वो काफ़ी तेज है। ग्रहों की एक औसतन स्पीड होती है, जैसे सूर्य एक दिन में एक डिग्री चलते हैं, एक महीने में एक राशि परिवर्तन करते हैं या एक राशि को पूरा कवर कर लेते हैं। बृहस्पति एक साल में एक राशि औसतन कवर करते हैं, तो उनका अगर हम एवरेज निकालें तो एक महीने में ढाई डिग्री चलते हैं। उसी तरह से बुध भी सूर्य के आसपास ही रहते हैं और वो भी औसतन एक साल में पूरा ज़ोडिएक, पूरा राशि चक्र चलते हैं और उनकी भी स्पीड जो एवरेज स्पीड है वो एक दिन में एक डिग्री के आसपास ही होती है। परंतु अभी बुध ग्रह अतिचारी बहुत तेज स्पीड से चल रहे हैं। ग्रहों की अलग-अलग जो जो कंडीशन होती है स्पीड के हिसाब से उनको नाम दिए गए हैं, जैसे वक्री यानी कि रेट्रोग्रेड, अनुवक्री यानी कि रेट्रोग्रेड होने के बाद अपनी राशि में पीछे चले गए, वैसे ही चारी यानी कि तेज, अतिचारी बहुत तेज। तो इस वक्त बुध ग्रह काफी तेज चल रहे हैं। ये स्थिति बुध ग्रह की 31 मार्च, 30 से 31 मार्च के आसपास हुई थी, मतलब कि मार्च एंड में। मार्च में जहां बुध एक दिन में एक डिग्री ही कवर कर रहे थे, मार्च एंड आते आते यानी कि 28-29 के आसपास उनकी स्पीड बढ़ गई और वो एक दिन में ऑन एन एवरेज 2 डिग्री चलने लग गए, 2 डिग्री के आसपास। जब कोई भी ग्रह इस तरह से अपनी स्पीड बदलता है, भले ही वो वक्री होना हो, तेज होना हो, अनुवक्री होना हो, तो स्थितियों में भी चेंज आता है। 31 मार्च को बुध ने अपनी राशि परिवर्तन करी, उस टाइम भी वो तेज थे काफ़ी। राशि परिवर्तन जब उन्होंने करी तो वो भारत के, इंडिया के जो चार्ट है उसमें 11वें भाव में बैठे और नीच के होके बैठे। वैसे कोई डरावनी स्थिति नहीं है ये, लेकिन उस समय वह लग्न, जो भारत का लग्न है उसके स्वामी के साथ बैठे थे, यानी कि वीनस के साथ। मरकरी अपने आप में एक रोग कारक ग्रह है। क्यों? क्योंकि काल पुरुष की कुंडली में छठा भाव मरकरी का होता है और छठा भाव रोग रिपु ऋण यानी कि रोग डिजीज का मेन हाउस होता है। तो एक नेचुरल डिजीज के कारक हैं बुध देवता। जब लग्न के स्वामी के साथ 11वें भाव में आए, 11वां भाव इस हाउस ऑफ एक्सपेंशन, तो वहां से जो कोरोना है थोड़ा बढ़ना स्टार्ट हुआ। उसके बाद जो बृहस्पति का गोचर हुआ, राशि परिवर्तन हुआ 6 अप्रैल को, उस समय भी बुध काफी तेज थे, तो उन्होंने एज अ कैटलिस्ट काम किया सिचुएशन को बिगाड़ने में। तो 6 अप्रैल के बाद जो मैंने बताया था कि कोरोना का एक्सप्लोजन हुआ, मरकरी ने उसको और बढ़ाया। फिर मरकरी ने राशि परिवर्तन करी 17 अप्रैल को, जहां औसतन 28 दिन एक महीना लगता है बुध को राशि परिवर्तन करने के लिए, वहीं इस बार सिर्फ 17-18 दिन में उन्होंने राशि परिवर्तन कर लिया और आ गए एरीज में, यानी कि मेष में, जो लग्न से बारहवां घर है। लग्न किसी भी ग्रह से, किसी भी हाउस से उसका बारहवां घर इज हाउस ऑफ लॉस, वहां से उसका लॉस होता है। तो वहां पे भी वो लग्न के स्वामी के साथ ही बैठे थे। 9-10 अप्रैल को वीनस ने, जो इंडिया के लग्न के स्वामी हैं, उन्होंने राशि परिवर्तन करके ट्वेल्थ हाउस में आ गए थे। 17 अप्रैल को बुध ने उनको ज्वाइन किया। तो 17 अप्रैल को के बाद क्या हुआ, केसेस और तेजी से बढ़ने लगे। Twelfth house is house of hospitals, तो हॉस्पिटल्स पर दबाव पड़ गया, हमारा जो पूरा हेल्थ केयर सिस्टम है वो चरमरा गया, क्योंकि इतने तेज केसेस आने लग गए कि संभालने मुश्किल हो गए थे, क्योंकि एक्सपेक्ट नहीं किया था किसी ने कि एक साल बाद, ऑलमोस्ट एक साल बाद फिर से वैसी कंडीशन ही नहीं बल्कि उससे बहुत भयानक कंडीशन हो जाएगी। ये सब बुध का किया धरा था कि तेजी जो आई है, वैसे बृहस्पति के कारण ये हो गया था, लेकिन जो तेजी आई थी एकदम हमारे हेल्थ केयर पर, हमारे हॉस्पिटल्स पे जो इतना दबाव पड़ा 17 तारीख के बाद, वो बुध के राशि परिवर्तन के कारण हुआ और जो उनकी चाल इतनी तेज थी उसके कारण। अब जो होने वाला है 1 तारीख को, वो थोड़ा डराने वाला है, क्योंकि बुध अपना राशि परिवर्तन करके इंडिया के लग्न में आके बैठ जाएंगे। ये अच्छी स्थिति नहीं है, क्योंकि एक तो उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, तो क्या होगा, 1 तारीख के बाद केसेस की स्पीड बहुत बढ़ेगी। मैं तभी कह रहा था वीडियो के शुरू में कि मेरा मकसद डराना नहीं है, आपको सावधान करने का है। 1 तारीख के बाद स्थिति और बिगड़ेगी, केसेस बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे, जो हमने शायद कभी देखे नहीं हो, उस तेज़ी से 1 तारीख के बाद केसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगे। मरकरी सेकंड लॉर्ड हैं इंडिया के हॉरोस्कोप में, यानी कि सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं। इसका मतलब क्या होगा, फिर से सेकंड हाउस जो होता है वो हाउस ऑफ वेल्थ होता है, हाउस ऑफ सेविंग्स होता है। जब हम देश की बात करेंगे तो देश का जो खजाना है उस पर अफेक्ट पड़ेगा। गवर्नमेंट को गवर्नमेंट को फिर से बहुत पैसा खर्च करना पड़ेगा कोरोना पे। कोरोना के कारण जो त्रासदी हो रही है, बहुत इक्विपमेंट्स, बहुत वैक्सीन, अलग अलग चीज़ें गवर्नमेंट को लानी पड़ेंगी, खरीदनी पड़ेंगी, दूसरे देशों से मंगानी पड़ेंगी। तो गवर्नमेंट का बहुत पैसा खर्च होने वाला है 1 मई के बाद।
और क्योंकि बुध पांचवें घर के स्वामी हैं इंडिया के हॉरोस्कोप में, तो यह यह भी बताता है कि इस बार एक मई के बाद बच्चों को भी बहुत इन्फेक्शन होने वाला है। जो शुरू में जब हम देख रहे थे कि बच्चे बचे हुए हैं, बच्चों को कोरोना का इन्फेक्शन इतना नहीं हो रहा, अब बच्चों को इन्फेक्शन भी होने लगेगा। आप देखेंगे कि उसका जो रेशियो है वो बढ़ने वाला है। तो ये सावधान होने वाली स्थिति है। घर से नहीं निकल निकल निकलना ज़रूरी है तो मत निकलिए। बहुत चांसेस हैं कि कई जगह लॉकडाउन इम्पोज होगा। नेशन वाइज तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन कई जगह लॉकडाउन इम्पोज होना स्टार्ट हो जाएंगे शॉर्ट टर्म। साथ ही में कई फेमस पर्सनैलिटीज़ में भी बॉलीवुड से या फिर आर्ट फील्ड से उनको भी कोरोना आप देखेंगे आने वाले कुछ टाइम में बड़ी बड़ी हस्तियां बॉलीवुड से, मे बी टीवी जगत से, मे बी न्यूज़ जगत से, जो मीडिया पे काम करते हैं, जो बहुत पॉपुलर हैं, उनको कोरोना होएगा, वो न्यूज़ में आप देखना स्टार्ट कर देंगे। ये कब तक है, मेन बात यह है कब तक। देखिए, बुध की स्पीड स्टार्ट हुई बढ़ना मार्च के एंड से, बीच में बढ़ती चली गई, बढ़ती अभी भी तेज है। सत्रह अठारह मई के आसपास आके वो धीरे हो जाएंगे, धीरे मतलब कि अपनी नॉर्मल स्पीड पकड़ लेंगे। तो तब तब तक यानी कि एक मई से सत्रह अठारह मई तक बहुत भयानक समय है, केसेस बहुत बढ़ेंगे, आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। उसके बाद थोड़ी सी थोड़ा सा स्थिति में सुधार होगी, लेकिन ये जो दो हफ्ते ढाई हफ्ते का समय है बहुत खतरनाक है। आप संभल के रहिए, घर से निकलना ज़रूरी नहीं है तो मत निकलिए, पूरी सावधानी बरतिए, क्योंकि आप देखेंगे एक मई से सत्रह अठारह मई के बीच का जो स्थिति है बहुत खतरनाक होने वाली है, केसेस बहुत बढ़ने वाले हैं। तो अपने आप को बचाइए, अपने फैमिली मेंबर्स को बचाइए। मैं आशा करता हूं कि वीडियो आप देखेंगे और सावधान हो जाएंगे। यही मेरा मकसद था इस वीडियो को बनाने का। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर कीजिए ताकि लोग भी थोड़ी सावधानी बरतें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। आशा करता हूं आप सुरक्षित रहेंगे कोरोना से। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि नहीं है चैनल पे तो, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। तो मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।